प्यारे विद्यार्थियों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। आज ये वीडियो मैं प्रोवाइड कर रही हूँ उन विद्यार्थियों के लिए जिनको यह समस्या रहती है, या तो ये इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट होते हैं या फिर ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जहाँ पर हमारी हिंदी भाषा सिर्फ एक सिंगल सब्जेक्ट के रूप में पढ़ाई जा रही है। ठीक, वहाँ पर से मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आए हैं कि आ, हमें हिंदी बोलनी तो आती है, हम पढ़ भी लेते हैं, लेकिन हम लिख नहीं सकते हैं। ठीक है, उसका हंड्रेड परसेंट सल्यूशन मैं इस वीडियो में दूंगी। सबसे पहले प्यारे विद्यार्थियों, आपको क्या करना है कि मेरे चैनल पर अपलोड जो है तीन वीडियोज आप और वीडियो ना देखें, लेकिन तीन वीडियो ज़रूर देखें अगर आपको हिंदी अपनी मजबूत करनी है, अगर आपको दो तीन घंटे के अंतर्गत ही अपनी हैंडराइटिंग में आश्चर्यजनक रूप से बदलाव लाना है तो। ठीक, वो तीन वीडियो हैं, तेज़ लिखें सुंदर लिखें भाग एक, भाग दो, भाग तीन। आई प्यारे विद्यार्थियों बात समझ में? तेज़ लिखें सुंदर लिखें, वैसे मैं लिंक भी इस वीडियो के लास्ट में दे दूंगी। तेज़ लिखें सुंदर लिखें भाग एक, तेज़ लिखें सुंदर लिखें भाग दो और भाग तीन। आप ज़रूर देखिएगा, उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा फ्री एजुकेशन के लिए। ठीक, अब जहाँ तक हमारा सवाल है कि हम हिंदी पढ़ लेते हैं, ठीक है, समझ लेते हैं, लेकिन लिख नहीं सकते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, उसका मुख्य कारण है कि हमारी हिंदी भाषा से ये बारह खड़ी का लुप्त हो जाना। ठीक, आजकल हिंदी कैसे पढ़ाई जाती है? क में एक पाया लगाओ का, ख में एक पाया लगाओ लगाओ खा, ग में एक पाया लगाओ लगाओ गा। मतलब इस स्टाइल में हिंदी आजकल पढ़ाई जा रही है। ठीक, जो बिल्कुल एक कंफ्यूजिंग हमारे लिए सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। बिल्कुल हम संदेहात्मक स्थिति में आ जाते हैं कि हम कैसे करें। हम मैं इस वीडियो को एज अ प्रिमिटिव मेथड, जो हमारा प्राचीन कालीन जो विधि थी, उसी विधि से आपको समझाऊंगी। आप मेरे साथ बोलिएगा एक बार। पहले दिन आप क से ज्ञ तक पढ़ लीजिएगा, फिर बता रही हूँ, तेज़ लिखें सुंदर लिखें भाग दो और तीन में आपको क से ज्ञ तक मिलेगा, भाग एक में आपको अ से अह तक मिलेगा। ठीक है, उसका बिल्कुल आप रट लीजिएगा, क क्या है, ख क्या है, ग क्या है करके। ठीक है, और दूसरे दिन आप कीजिएगा मात्राओं का प्रैक्टिस, ओके। जो मात्राओं की हम जो है प्रैक्टिस करेंगे उससे हमारी हिंदी बहुत मजबूत होती है। अब क में एक पाया का, ख में एक पाया खा, ग में एक पाया गा, ये बच्चों के लिए तो सरल है, लेकिन इससे हमारी हिंदी बिल्कुल मजबूत नहीं बन रही है। इससे कई आंकड़े हमारे पास आते जा रहे हैं, ठीक है। हम प्राचीन विधि अपनाएंगे। क, का, की, की, कु, कु, के, कई, को, कौ, कंग, कह, ठीक है। ये कह वाला भी दिख जाएगा आपको, ठीक है। ये कह हो गया, ठीक है। इसमें आप एक दिन क, ख, ग, घ, इंग तक कीजिएगा, ठीक है। बिल्कुल सरल है। ख, खा, खि, खी, खु, खू, खे, खई, खो, खौ, खंग, ख, बिल्कुल। और अपने रूटीन में लाइएगा इसको, ठीक है। आप कहीं पर किचन में खड़े हैं तो वहीं पर गाइएगा। क, का, की, की, कु, कू, के, कई, को, कौ, कंग, कह, ख, खा, खि, खी, खु, खू, खे, खई, खो, खौ, खंग, खौ। यानी इनको आप याद करने के लिए इन मात्राओं का जरूर सहारा लें, ठीक है। क में एक पाया का हो गया, क में छोटी की मात्रा छोटी की हो गई, और क में बड़ी की मात्रा की हो गई, और क में छोटे उ की मात्रा कु हो गया, और क में बड़े उ की मात्रा कु हो गया, क में ए की मात्रा के हो गया, क में कई की मात्रा, क में कई की मात्रा नहीं, क में ऐ की मात्रा कई हो गया, क में ओ की मात्रा कौ हो गया, और क में अगर हम औ की मात्रा, ये ओ है, हाँ, ओ की मात्रा, ओ और औ, ठीक है, इनकी मात्रा ओ की मात्रा लगाने से हम को बोलेंगे, खो, गो, घो, ऊ, चो, छो, जो। और यहीं पर कौ की मात्रा लगा, हम अगर ऐ की मात्रा लगा देंगे तो ये बन जाएगा कौ, खाऊ, गौ, घौ, ठीक है, ऐसे करके। और अंग और अह की मात्राएं गिनी नहीं जाती हैं, लेकिन हम आम तौर पर इनको लगाते हैं। ये जो है हमारा जो हम अंग की मात्रा कहते हैं, इसको हम अनुनासिक कहते हैं, क्योंकि इसका उच्चारण जो है नासिका से होता है। इसको हम विसर्ग बोलते हैं, क्योंकि इसके लास्ट में अह आता है, कह, ठीक है, इसलिए इसको मात्राओं में गिना नहीं जाता बड़े स्तर पर, और छोटे स्तर पर हम मात्राएं ही मात्राएं कह सकते हैं इसको, लेकिन है नहीं ये मात्राएं, ये अनुनासिक है, ये विसर्ग है, ठीक है। आई बच्चों बात समझ में। अब कोई भी अगर आपको ज्ञ तक ये बारह खड़ी, बारह खड़ी क्यों कहते हैं इसको, क्योंकि इसमें बारह मात्राएं होती हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ठीक है। और जो ये अ का है, ठीक है, ये बारह अक्षरों का ये समूह होता है, इसलिए इसको बारह खड़ी कहा जाता है। क्योंकि क में भी अ की मात्रा नहीं होती है, अ खुद में एक मात्रा है, ठीक है, एक अक्षर है, लेकिन क में जब अ हम लगाते हैं, नहीं तो ये आधा क माना जाता है, क में अ के जुड़ने से क पूरा होता है। और ये बारह अक्षरों का समूह, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह अक्षरों का जो समूह होता है, इसीलिए इसको बारह खड़ी कहा जाता है। अगर आपको ये ज्ञ तक याद हो जाती है, क से लेकर के ज्ञ तक, ठीक है, और आप कोई भी शब्द जो अर्ध शब्द नहीं है, यानी आधा शब्द, क्योंकि आधा शब्द में हमें थोड़ा और मेहनत करनी पड़ती है, आप सिंपल सिंपल आप आराम से लिख सकते हैं। जैसे अब मैंने लिखना शुरू किया, बहुत कठिन मात्रा देती हूँ मैं ओ और औ की, जिसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, बच्चों को बहुत ज़्यादा संदेह होता है, वो मात्रा का मैं शब्द लिखती हूँ। जैसे मैंने लिखा कौआ, यानी कौ की मात्रा लगी ना, कौ, को, कौ आ, आ गया। अब मेरे दिमाग में क्या आएगा, बच्चे के दिमाग में क्या आ गया कि मैंने कौ लिखना है। ये अब बच्चे को ये नहीं सिखाइए कि कौ में औ की मात्रा डालिए, उसको सीधा सिखाइएगा। जब बच्चे बड़, बच्चा कोई भी स्टूडेंट जो है बड़ा हो जाता है, उसको सीधे आप बारह खड़ी सिखाइएगा। ये मात्राओं के उस, इसमें उलझ जा रहे हैं बच्चे। कौ वा, ठीक है, यानी व वा, ठीक है, कौवा हो गया। अब आपको जब आप कौवा नहीं लिखेंगे, कौआ नहीं लिखेंगे, कौवा, ठीक है। और दूसरी चीज़ जब मैं बताऊं, जैसे हमने लिखा, लिखना है घोड़ा, ठीक है। अब घोड़े की जगह हम क्या लिखेंगे, ये खो में ओ की मात्रा घो हो गया, ठीक है। यानी इसमें हमने क्या कहा, घो घा घी घी घु घु वाला याद है हमको, तो ला लौड़ा ये ली ली लू लू वाला, ठीक है, घोड़ा हो गया, ठीक है। अब आपको कहीं भी अगर आप बारह खड़ी याद कर लेते हैं, बाय हार्ट याद कर लेते हैं, बारह खड़ी कौ से ज्ञ तक याद ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। बारह खड़ी याद कीजिएगा कौ से ज्ञ तक, ठीक है। और कौ से ज्ञ तक अगर आप बारह खड़ी याद करते हैं तो आप कहीं भी जो पूरे पूरे अक्षर होते हैं, शब्द जो होते हैं पूरे पूरे, आप आसानी से पढ़ भी पाएंगे, लिख भी सकेंगे उसको। और ऐसे जौ में आ की मात्रा लगाओ जा नहीं, जौ में छोटी की मात्रा लगाओ जी नहीं, सीधे पढ़िएगा इसको जौ जा जी जी जु जू जे जई जो जौ जन जहो, ऐसे करके, ठीक है। छ छा छी छी छु छू छे छई छो छौ छन छो करके ऐसे ऐसे करके एक रिदम बना लीजिएगा अपने लिए, ठीक है। और कभी भी आप बिल्कुल हिंदी में गलती हंड्रेड वन परसेंट जो पूर्ण अक्षर होंगे, जैसे हमने कहा, आ, हमने लिखा छू ठ, झूठ, यानी झू है ये, झ झा झी झी झू झू, झूठ बोलना, बोलना नहीं चाहिए, झूठ बोलना नहीं चाहिए।
प्यारे विद्यार्थियों, आपको वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो से संबंधित कोई भी समस्या है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में पूछिएगा और अपना ध्यान दीजिएगा। स्वस्थ रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।